ये वीडियो WhatsApp से लेकर ट्विटर पर खूब वाइरल है कहा जा रहा है कि कॉंग्रेस कारिकरताओं ने हिंदू देवी देखताओं का अपमान किया सबसे पहले आप ये वीडियो देख लीजे एक ट्विटर यूजर ने इस वीडियो को शेयर करते हुए लिखा कॉंग्रेस पार्टी के नेता सनातन धर्म के हिंदू देवी देवता के उपर जूते पहन कर डांस करते हैं हिंदू लोगों ने 65 वर्ष से कॉंग्रेस पार्टी को वोट दिया मैं और मेरा परिवार कॉंग्रेस पार्टी को वोट कभी नहीं देंगे प्रापगेंडा आउटलेट पांची जनी ने इसे कॉंग्रेसियों की सर्वनाक हरकत बताया और दावा किया कि कॉंग्रेसियों ने भगवान राम की तस्वीर को पैर से कुचला और पोस्टर फार दिये जबकि इस वीडियो की असलियत कुछ और ही है वीडियो में दिख रहे लोग दरसर बीजेपी कारी करता है हमने वीडियो को ध्यान से देखा और सुना एक मौके पर शायद ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा शक्स कहता है ये हमारे बीजेपी पार्टी के कारी करता है साथ ही जो महिलाएं पोस्टरों को फार रही थी उन्हें जैजे सिया राम का नारा लगाते हुए देखा जा सकता है इसके अलावा भीर में से कई महिला को भाजबा के निशान वाला सकाफ पहने हुए भी देखा जा सकता है इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए जब हमने सर्च किया तो हमें एक ट्वीट मिला इस ट्वीट में बताया गया था कि भाजबा महिला मोर्चे की सदस्यों ने कॉंग्रेस से नफरत और गृना के चक्कर में स्री राम चंद्र जी और हनुमान जी के पोस्टरों को पैरों से कुचल दिया हमने देखा कि कई मीडिया संगटनों ने भी इस मामले पर रिपोर्ट पब्लिश की है फ्री प्रेस जर्नल की इस रिपोर्ट के मताविक मध्य प्रदेस कॉंग्रेस के अध्यक्ष जीतू पटवारी के बीजेपी नेटा इमर्ती देवी पर दिये गए विवादित बयान को लेकर ये बीजेपी कारीकर तप प्रदर्शन कर रही थी प्रदर्शन कर रहे बीजेपी महिला मोर्चा की कारीकरताओं ने जीतु पटवारी के एक पोस्टर को उलटा कर उसे पैरों से कुचलना शुरू कर दिया उसी पोस्टर में राम और हनुमान की तस्वीर भी थी एवीपी न्यूस ने भी इस मामले पर रिपोर्ट पब्लिश की है कुल मिलाकर ये दावा पूरी तरह से गलत है कि कॉंग्रेस कारिकरताओं ने जूते पहन कर राम की तस्वीर को कुचला ऐसा करने वा और स्वीर है कंप।